Good morning, welcome back to my new blog. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो अभी सुबह के बज चुके हैं सवा सात और मैंने अपने ब्लॉग की शुरुआत कर ली है। तो चाय मैंने बना लिया है और चलते हैं, कपड़े बच्चे के रखे हुए हैं ड्रेस बहुत मतलब कल के, तो उनको पहले सर्फ में डुबो देते हैं और इसके बाद उनको धुलाई करेंगे। तो मौसम ठीक है, धूप तो नहीं किया है, अभी सुबह सुबह के टाइम ही जैसे है तो धूप भी नहीं किया है। तो चलिए पहले चाय फिनिश करते हैं और इसके बाद चलते हैं जो कपड़े रखे ड्रेस उनको, क्योंकि कल फिर स्कूल है, मंडे है तो ड्रेस चाहिए। और बच्चे अभी सब मतलब सभी लोग सो ही रहे हैं। तो चलिए, और इधर का कल पर्दा निकल गया था मयंक से, तो इसको भी लगाना है। इधर भी यहाँ पास का निकल गया था। तो चलिए पहले चाय फिनिश करते हैं और फिर इसके बाद शुरू करते हैं अपना घर का काम।
और इसके बाद फिर मैं आ गई हूँ, बच्चों के ड्रेस रखे हुए हैं तो इनको पहले सर्फ में डुबो देती हूँ, तो कम से कम अच्छे से फूल जाएंगे ना तो साफ़ हो जाएंगे। तो जो भी कपड़े हैं बाकी के सब मतलब सभी कपड़ों को मैं सर्फ में डाल दूँगी, अभी सुबह का ही टाइम है। तो मैं कपड़े एक ही बार सुबह सुबह ही साफ़ करती हूँ, इसके बाद फिर नहाने के बाद मैं कपड़े कोई भी साफ़ नहीं करती, सब कपड़े इकट्ठा करके ना बकेट में रख देती हूँ। और जब दूसरे दिन फिर नहा मतलब सुबह ही मैं कपड़े साफ़ कर लेती हूँ। तो इस ज़्यादा आज नहीं थे, सिर्फ बच्चों के ड्रेस थे। तो चलिए इनको इसमें डाल के और सर्फ में डाल देते हैं जो भी थोड़े बहुत कपड़े हैं। और फिर इसके बाद बाकी के जो भी घर के काम हैं उनको चलते हैं करने के लिए। तो यहाँ पास बच्चे मोबाइल पकड़ के रखे हुए थे, तो इसमें सिर आ ही नहीं रहा था। और यहाँ पास मैं अंक कल पर्दा गिरा दिया था, वो खेल रहा था, पता नहीं कैसे क्या किया तो नीचे गिर गया। तो पर्दे भी लगा देती हूँ। वैसे यहाँ पास कोई ज़रूरत नहीं है पर्दे लगाने की, लगा मतलब नहीं भी लगेगा तो भी चल जाएगा। पर रॉड इसमें लगी थी तो मैंने सोचा चलो एक पर्दे डाल देती हूँ। पहले मैंने इसमें दो डाले थे, तो इसके एक निकाल के मैंने मेन मेन गेट है तो मेन गेट में मैंने डाल दिया। तो मेन गेट में मैंने तीन पर्दे लगा के रखे हैं ना, क्या फैन वैन चलता है ना तो पर्दे इधर उधर हो जाते हैं, तो कम से कम ज़्यादा पर्दा लगे रहेंगे तो बाहर का अंदर मतलब दिखाई नहीं देता, आप बैठे हो कुछ भी है। तो मैंने वहाँ पास तीन पर्दे लगा दिए। और यहाँ पास मैं चेक कर रही थी कुछ चीज़ें ऐसी हैं मतलब जो ज़रूरत की चीज़ होगी वो रख दूँगी, और जो नहीं होंगी तो उनको निकाल के मैं फेंक दूँगी। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं ना जो हम रखते रहते हैं और ध्यान नहीं देते हैं और ये चीज़ें ख़राब हो जाती हैं। तो वही सब चीज़ें मैं चेक कर रही थी। दवाई रखी थी कुछ इसमें इसके ऊपर, तो उसके उनकी डेट चेक मैंने देखा तो सभी सही थी।
हेलो फ्रेंड, तो सबका ब्रेकफास्ट हो चुका है और थोड़े बहुत बर्तन है साफ़ करने के लिए, तो उनको साफ़ कर लेती हूँ। आज ज़्यादा मैंने कुछ बनाया नहीं था, तो ये जो जो मैंने चने फुला के रखे थे और मूंग, तो बहुत अच्छी अंकुरित हो गए जैसे आप लोग देख सकते हैं। तो इसी को मतलब बना के और सब लोगों ने खा लिया। फ्रूट्स हो गए कट कर दिया और साथ में दूध।
और बच्चों ने चाकोस खा लिया तो मतलब ब्रेकफास्ट आज का हो गया। और क्या है कि थोड़ा बहुत सब लोगों ने लेट जगह भी संडे के आज है तो तो जिसकी वजह से मैंने कुछ नहीं बनाया। और चलती हूँ, जल्दी से काम फिनिश कर लेती हूँ, इसके बाद खाना टाइम से बना लूँगी। तो सुबह सुबह का ही बहुत सारी मतलब ब्रेकफास्ट है, बहुत अच्छे से हो गया है, आज संडे है। तो चलिए थोड़ा बहुत काम है किचन का तो वो निपटा लेते हैं जल्दी से। और फिर इसके बाद चलते हैं कपड़ा साफ़ करने के लिए, बच्चों के ड्रेस रखे हुए हैं। तो और फिर भी झाड़ू पोछा, बिस्तर ठीक करना, ये पूरा काम ही है। तो आज ना लेट जगने की वजह से काम आज थोड़ा बहुत लेट ही चल रहे हैं। तो चलिए कोई बात नहीं, एक दिन हफ़्ते में चलता है, बच्चे भी थोड़ा सा डेली सुबह जल्दी जग जाते हैं तो आज लेट ही जगे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं काम।
तो ये जो पेपर बिछे हैं ना, ये ख़राब हो गए हैं तो इनको मैं चेंज कर देती हूँ और तो इन सब डिब्बे को पहले निकालना पड़ेगा और थोड़ा सा ढंग से भी रख दूँगी। जो भी डिब्बे की जो दाल उल ख़त्म हुए तो उनको डालना है। जैसे इसकी दाल इसमें रहती है, काली वाली दाल तो इसमें डालना है, ख़त्म हो गई है। और बहुत टाइम से हो गया है बिछे, मैं सोच रही थी चेंज करने के लिए, पर डेली ऐसे ही छूट जा रहा था। तो चलिए डिब्बे को जल्दी से निकाल लेते हैं और फिर चेंज करते हैं पेपर।
तो यहाँ पर सारे डिब्बों को मैंने नीचे रख लिया है और इसकी पेपर चेंज कर देती हूँ। क्या बीच बीच में ना जैसे कुछ रख दिया तो पेपर बहुत जल्दी यहाँ के गंदे होते हैं। तो डबल मैंने बिछा दिया एक साइड एक साइड सिंगल। तो यहाँ पास पेपर थे नहीं तो मैंने उठ के ले मतलब दूसरा पेपर नहीं लेके आई। मैंने एक साइड सिंगल ही डाल दिया है और कोई मतलब पंद्रह दिन के लिए आराम से अच्छे से चलेंगे। फिर इसे हम कोई भी चीज़ यूज़ करते हैं, डिब, को डिब्बे हैं, गीले रख दिए हैं ऐसे तो फिर पेपर ख़राब हो जाते हैं। और यहाँ पास इस जो डिब्बा है आप लोग देख रहे हैं डल्लू में, इसमें घी रखती हूँ तो घी करीब इसमें ख़त्म हो गया है, थोड़ा सा था तो निकाल ली हूँ मैं दूसरे बर्तन में, जो डेली यूज़ वाला बर्तन है उसमें निकाल के रख दी हूँ और इसको साफ़ कर लूँगी क्योंकि मुझे फिर से मेरी जो मलाई इकट्ठा हो गई है तो उसको मक्खन बनाना है तो फिर घी बनाने के लिए रखना होगा, इसलिए डिब्बे को मैंने साफ़ करके रख लिया है। और ये दूसरे वाले बेड में मैंने बेडशीट नहीं डाली थी, कल से ऐसे ही सिम मतलब ये कंबल भर डाला था। तो ये कंबल मैं इसलिए डालती हूँ कि ताकि बेडशीट इकट्ठा ना हो, और बेडशीट इकट्ठा हो जाती है ना तो फिर बार बार आप बिछाते रहो, एक ही काम में मतलब लगे रहो, इसलिए अब ये पुराना भी हो गया था और इतना ज़्यादा मतलब मोटा नहीं है कि गर्मी लगे इसमें, तो इसलिए मैं इसको डाल देती हूँ कि जो बेडशीट है ना इकट्ठा नहीं होती इसमें, कम से कम बराबर बिछी रहती है, जैसे आप डाल दो ना तो ऐसे बिछी रहती है। तो चलिए इसमें मैंने बेडशीट डाल दिया। अब थोड़ा थोड़ा डस्टिंग कर देती हूँ बेड में, थोड़ा बहुत गंदा हो गया है। और जैसे चाय वाय का कफ रख देते हैं ना तो उसके जो निशान बन जाते हैं। और यहाँ पास मैं मस्ती कर रहा था तो इस संडे का दिन है, इसलिए बच्चे आपको घर में ही दिखेंगे आज। तो मतलब थोड़ी थोड़ी डस्टिंग मैंने हर जगह टीवी हो गया, कूलर जो आप रखा है तो देख रहे हैं तो कूलर को भी थोड़ा सा साफ़ कर दिया है। कूलर मतलब आजकल चलता नहीं है, पर वो रखा है, उसको अब रखने की जगह है, मुझे ज़्यादा समझ में नहीं आ आ रही। पहले सीढ़ियों में रखा हुआ था तो जब शुरू शुरू में हम लोग यहाँ आए थे, फिर जब गर्मी शुरू हो गई है, शुरू हो चुकी तो मैंने अंदर रख लिया था। अभी पता नहीं कहाँ रखना है, देखेंगे अगर कहीं जगह मिल गई। और इसके बाद पिल्लो कवर डाल देते हैं। और मैं क्या पास टीवी देख रहा था। और तो चलिए यहाँ पास पिल्लो कवर मैंने डाल दिया है और तकिया लगा देती हूँ और सेट कर देती हूँ। एक बार कम से कम साफ़ कर दिया, वैसे आज साफ़ रहने वाला नहीं है। और इसके बाद आ गई हूँ किचन में। किचन में जो टाइल्स है ना बहुत ज़्यादा गंदी हो गई थी, जहाँ से अब बर्तन धोते हैं ना सिंक के पास, तो वहाँ पास छिट्टा पड़ता रहता है बर्तन धोने, धोते टाइम, तो साबुन का हो गया, तो मुझे बहुत ज़्यादा गंदा लग रहा था। तो मैंने आज थोड़ा सा मतलब ये सर्फ लेके और कपड़े में ला के अच्छे से मतलब साफ़ कर दिया है कि टाइल्स एक बार साफ़ हो जाए। करीब करीब एक हफ़्ते तो नॉर्मली मतलब अब पानी भी मार दोगे ना तो भी चलेगा। तो चलिए यहाँ पास मैंने साफ़ कर दिया, नल उल सब मैंने साफ़ कर दिया है क्योंकि नल भी गंदे हो जाते हैं। और अब अच्छे से धुलाई कर देती हूँ। जो गैस के साइड की टाइल्सें हैं वो मैंने पहले ही साफ़ कर दी थी जब गैस मैंने साफ़ किया था, बस इतना रह गया था तो ये भी साफ़ हो गई। और साथ ही साथ मैंने बर्तन जो नाश्ते के बर्तन थे तो वो भी मैंने साफ़ कर लिया है। और ये वाइपर है तो वाइपर भी बीच बीच में साफ़ करती रहती हूँ क्योंकि गंदा हो जाता है ना तो भी अच्छा नहीं लगता है। तो चलिए यहाँ पास बर्तन साफ़ हो चुके हैं। और इसके बाद इन दोपहर के खाने के बर्तन हो गए, सुबह के बर्तन थे, इसके बाद दोपहर के खाने के बर्तन हैं। इसके बीच में मैंने कुछ भी नहीं सूट किया था। तो चलिए खाना पीना सबका हो चुका है और थोड़ा सा चावल बच गया है तो उसको निकाल लेते हैं, बाकी की कुछ भी खाना नहीं बचा है तो निकाल के रख देती हूँ और फिर साफ़ करती हूँ बर्तन। तो ज़्यादा बर्तन नहीं है, बस मतलब तीन चार थालियाँ हैं और एक भगोना टाइप सा, तो इसमें निकाल के चावल मैं रख दूँगी। और रात में क्या करूँगी, थोड़ा सा ना घी डाल के और जीरा डाल के फ्राई कर दूँगी, तो सब लोगों मतलब यूज़ हो जाएगा, फेंका चावल नहीं जाता। ऐसा नहीं कि अगर चावल बच गया तो ये रात में फिर इसको नहीं खाया जाएगा, फेंका जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। और इसके बाद मैं आ गई हूँ कपड़े निकालने के लिए। तो यहाँ पास जो भी कपड़े सूख गए होंगे उनको निकाल लूँगी और जो बहुत थोड़े बहुत हैं कि जो कपड़े गीले होंगे वो डले रहेंगे। वैसे भी आप लोग बादल देख ही रहे हैं कि मतलब डेली शाम को चार बजे के करीब वो डेली मतलब एक नियम बना लिया है कि पानी बरसना ही है। तो यहाँ पास मैंने करीब करीब सारे कपड़े ही निकाल लिए हैं, थोड़े बहुत बच्चों के जैसे सॉक्स हो गए और एक दो टी शर्ट थी तो वो डली हुई थी। और इसके बाद फिर मैं आ गई हूँ किचन में। तो नाइट का टाइम है तो यहाँ पास मलाई मेरी इकट्ठा हो गई थी बहुत सारी, तो इसको मैं निकाल के एक भगोने में रख दूँगी क्योंकि सुबह इसका जो मक्खन बना लूँगी मलाई का। तो ये दूध थोड़े तो मतलब बच गए थे दो दिन का मतलब इस समय पता नहीं क्या है कि दूध इतना ज़्यादा यूज़ ही नहीं हो पा रहा है। तो मैंने मलाई इकट्ठा करके और इसे बड़े भगोने में डाल के फ्रिज में ही रख दूँगी, बाहर नहीं रखूँगी अभी। तो चलिए और इस दूध को रख देती हूँ, जब ठंड मतलब नॉर्मल हो जाएगा तो दूध को पका के फिर रख देंगे। और यहाँ पास जो बड़े वाले बर्तन में रखती हूँ मलाई इकट्ठा करके तो उसको भी मैंने निकाल के रख दिया है। और जो बर्तन है इसको साफ़ कर लूँगी। तो सब्ज़ी बनने के लिए रखी हुई, जैसे आप लोग देख रहे हैं कि गैस जल रही है तो आटा लगा लिया मैंने, सब्ज़ी बनने के लिए रख दिया। इसके बाद जो भी घर के काम है वो निपटा रही हूँ थोड़े बहुत से। तो ये बर्तन मैंने रख दिया है, आप इसको ढक के रख देंगे फ्रिज में। कल सुबह इसको मैं इसका मक्खन बना लूँगी। और इसके बाद मैं आ गई हूँ रात के प्रेस करने के लिए बच्चों के कपड़ों में, क्योंकि सुबह सुबह फिर मगर अगर लाइट नहीं रही तो फिर लेट हो जाएँगे। और तो इसीलिए मैं अभी जो भी पूरा काम है ना मतलब सुबह के लिए जो भी आवश्यकता वाली चीज़ें होती है वो रात में ही कर लो ना तो सुबह इतनी ज़्यादा परेशानी नहीं होती है। इसलिए मैं पूरा काम सुबह का रात में ही निपटा के गैस साफ़ करना, क्या सुबह बनाना है बच्चों के लिए, ये सब मैं मतलब रात में ही करके रख देती हूँ। तो बच्चों के हैंकी में प्रेस कर देती हूँ। तो एक एक दोनों के लिए तो येलो वाली है जो मयंक ले के जाएगा और पिंक वाली परी तो दोनों की बटी हुई होती है यहाँ। तो इसके बाद जो दूध रखा हुआ था तो इसको भी मैं मतलब जो आप लोगों को दिखाया था तो सब करीब करीब सबका खाना हो गया है, बस रह गए हैं बर्तन साफ़ करने के लिए। तो बर्तन साफ़ करूँगी और जो ये दूध दोनों उनको पकाऊँगी। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पास मैं ख़त्म करती हूँ। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो।